आपके घर में जब ये रेसिपी बने तो आप अपने घर में पूछिएगा कि हाथ उठाइए कौन-कौन ये नहीं खाएगा। तो देखिएगा आपके फैमिली मेम्बर में किस-किस का हाथ नीचे रहता है। शायद आपको एक भी हाथ नीचे नहीं मिलेगा, सबका हाथ ऊपर ही मिलेगा। हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ पास्ता। वैसे तो ये बहुत तरह से बनाया जाता है, वाइट सॉस, रेड सॉस, लेकिन चलिए एकदम देसी तरीके से बनाएंगे पास्ता हम लोग, और टेस्ट इतना अच्छा आएगा कि बस आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो इसके लिए अगर आप मेरे चैनल पे अभी अभी आए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर देख लेते हैं। इसके लिए लिया है मैंने इस तरह का पास्ता। पास्ता कई तरह का आता है। इसे उबालने के लिए मैंने इसमें पानी लिया है, तो पानी ऊपर तक लिया है और एक चम्मच तेल डाल लिया है। तेल डालेंगे तो आपका पास्ता चिपकेगा नहीं। इधर मैं कुछ और तैयारियां कर लेती हूँ जब तक उबलता है तब तक। तो मैंने टमाटर को थोड़ा सा क्रश कर लिया है और प्याज को इस तरह लंबा लंबा काट लिया है। थोड़ा सा प्याज में भी, टमाटर में भी मैंने प्याज डाला था और उसे भी क्रश कर लिया है। एक टमाटर लिया था, एक छोटा सा प्याज लिया था। और ये देखिए ये हो गया है, उबल गया है। हल्का सा आप दबा करके देख लीजिए, अगर वो कट जाता है तो समझ लीजिए कि आपका पास्ता बिल्कुल हो गया है। छान लिया है मैंने उसे और छान करके अलग कर लिया है। अब एक कढ़ाई में डाला है रिफाइंड, इसमें डाला है बारीक कटा हुआ लहसुन और डाल लिया है मैंने जो प्याज काटा था लंबा लंबा वो डाल लिया है। हल्का सा इन्हें हम भून लेते हैं क्योंकि ऐसी चीज़ों में बहुत ज़्यादा हमें प्याज को भूनना नहीं होता है, तो थोड़ा सा कच्चा कच्चा ही ये हल्का हल्का रहता है, तो इसलिए सौटे ही सिर्फ करना है हमें। और अब डाल लिया है जो क्रश किया हुआ टमाटर है वो डाल लिया है। तो टमाटर मैंने ज़्यादा लिया है, इसमें दो हरी मिर्च भी डाला था उसे भी क्रश कर लिया था और एक छोटा टुकड़ा प्याज डाला था उसे भी क्रश कर लिया था। और डाल करके अब इसे भून लेते हैं अपने टमाटर को प्याज के साथ में। तो थोड़ी देर के लिए भून लीजिए ताकि ये टमाटर थोड़ा सा हमारा पक जाए। तो ये देखिए टमाटर भी हमारा टमा-, प्याज के साथ में अच्छे से पक गया है। अब इसमें डाल लेते हैं लाल मिर्च पाउडर और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। डाल लेते हैं नमक और इसके साथ में थोड़ा सा अपने टमाटर प्याज वगैरह को सारी चीज़ों को भून लेते हैं। ज-, जैसे ही थोड़ा सा तेल साइड से छोड़ने लग जाए तो बस डाल लेंगे अपने पास्ता को। पास्ता को डाल करके और इसे भी हम इसके साथ में मिक्स कर लेंगे।
ये सारी चीज़ें आपको मीडियम टू हाई पे ही करना है, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें आपको लो फ्लेम पे नहीं बनाना है। और अब डाल लिया है मैंने पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। तो पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लिया है एक चम्मच, आप चाहें तो इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमने इसमें टमाटर वगैरह डाला है तो पिज़्ज़ा पास्ता सॉस डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब डाल लिया है मिक्स हर्ब्स। आपके पास ऑरिगेनो पड़ा हो जो पिज़्ज़ा में छोटे छोटे पैकेट आते हैं वो आप डाल सकते हैं। मेरे पास मिक्स हर्ब्स था। और थोड़ी सी ब्लैक पेपर डाल लिया है मैंने। और अब इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और एक टमाटर केचप का पैकेट। मिक्स कर लेते हैं सारी चीज़ों को। और और इसमें एक और चीज़ जाएगा, वो है मेयोनीज़। तो मेयोनीज़ डाल लिया है इसमें एक से दो चम्मच। इससे बहुत ही क्रीमी क्रीमी सा इसका टेस्ट आएगा। और जो हमने तीखा डाला है ना, मिर्च डाला है, चिली फ्लेक्स डाला है, काली मिर्च डाला है, वो इसके साथ आकर बिल्कुल बैलेंस हो जाएगा। आप इस तरह एक बार अपने पास्ता को बनाकर देखिएगा, बहुत ही फ्रेंड्स टेस्टी होता है। वैसे तो आप बहुत तरह से बनाते हैं, ये पालक के साथ भी बनता है, ग्रीन पास्ता, वाइट पास्ता बनता है वाइट सॉस के साथ में, रेड पास्ता बनता है टमाटर प्यूरी वगैरह के साथ में। लेकिन एक बार आप इस तरह से बनाकर देखिएगा, आप इसके एकदम दीवाने फ़ैन हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका आता है। थोड़ा सा दो से तीन मिनट के लिए हम इसे अच्छी तरह सारी चीज़ों के साथ में मिक्स कर लेते हैं। और बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से ही आप इसे चलाइएगा, नहीं तो ये थोड़ा टूट जाएगा। वैसे तो बहुत ज़्यादा हमने इसे पकाया नहीं है। और ये देखिए हमारा पास्ता बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए फिर प्लेट में लगा लेते हैं, टेस्ट करके देखते देख लेते हैं, फिर सारे लोगों को सर्व करेंगे। तो एकदम अलग-अलग आप देख सकते हैं पास्ता है, बिल्कुल ये चिपका हुआ नहीं है। तो मैं टेस्ट करके देख लेती हूँ, सारी चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट है। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। आपको कैसी लगी ये रेसिपी? अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Take care and bye bye.